नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आप सभी का स्वागत अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के चैनल यूट्यूब फैमिली शिक्षकों के परिवार jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। बात करेंगे हिंदी भाषा की, बात करेंगे प्रैक्टिस सेट रहेगा आपके, आपके गद्यांश से रिलेटेड हम प्रश्न करेंगे, पद्यांश से रिलेटेड प्रश्न करेंगे और 15 प्रश्न शिक्षा शास्त्र के pedagogy के प्रश्न करेंगे। तो ये जो प्रैक्टिस पेपर है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। हिंदी में से अगर 25 प्लस का स्कोर करना है तो ये जो 30 प्रश्न रहेंगे, ये प्रैक्टिस पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो भी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, वो भी नए पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहले हम बात करेंगे गद्यांश की, फिर इसके बाद पद्यांश की, फिर बात करेंगे 15 शिक्षा शास्त्र प्रश्नों की। और इसके पहले बाल विकास के प्रैक्टिस सेट आपका ऑलरेडी क्लासेज अपलोड हो चुका है, तो वीडियो जाइए, अगर आपने नहीं देखा है तो इस प्रैक्टिस पेपर को अटेंड करने के बाद आप लोग जरूर देखिए। और मैं एक प्लेलिस्ट डाल दूंगा कि varg 3 प्रैक्टिस पेपर या varg 3 ऑल सब्जेक्ट पे, प्रैक्टिस पेपर या अलग-अलग के भी डाल दूंगा या एक में भी कर दूंगा, तो आप लोग वहां पे जाकर ये सारे प्रैक्टिस पेपर वीडियोज़ के माध्यम से देख सकते हैं। सभी जो प्रैक्टिस पेपर रहेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगे, जैसे अभी तक हमारी क्लासेस चलती आ रही है, क्योंकि राष्ट्रहित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, आपका परिवार है। तो चलिए गद्यांश आपका क्या हो सकता है, यही गद्यांश आ जाएगा। तो आपको बिना पढ़े यानी कि आप 3 से 4 मिनट लगेगा 15 क्वेश्चन को अटेंड करने में। तो भारत की भिन्नता विशाल है, अर्थात भारत विभिन्नतापूर्ण देश है और यह स्पष्ट सबके सामने है और कोई भी व्यक्ति इसे देख सकता है। इसका संबंध बाहरी आकृति तथा कुछ निश्चित मानसिक प्रवृत्तियों विशेष गुणों से है। इससे रिलेटेड आपका है, तो आप लोग वीडियो पहुंचकर अगर आप पढ़ना है इस गद्यांश को तो आप लोग वीडियो पहुंचकर इस गद्यांश को पढ़ सकते हैं और हम डायरेक्टली आंसर करेंगे, क्योंकि पूरा गद्यांश पढ़ेंगे तो थोड़ा टाइम लग जाएगा। ठीक है, चलिए, तो I hope आप लोग सभी लोगों ने गद्यांश को अच्छे तरीके से पढ़ लिया होगा। यहाँ पे देख लीजिए, विश्वविद्यालय संबंधित भी प्रश्न पूछा जा सकता है। विश्वविद्यालय तक्षशिला दिया गया है, 2000 वर्ष ईसा पूर्व दिया गया है। ये सारे हो सकते हैं आने वाले प्रश्न पर। तो चलिए फाइनली दोस्तों आपके स्क्रीन पर प्रश्न आ चुका है प्रैक्टिस पेपर का पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर। विभिन्नतापूर्ण देश कौन सा है? जब आप इस गद्यांश को पढ़ेंगे तो जो विभिन्नतापूर्ण देश है वह हमारा भारत कहला जाएगा। पहले ही लाइन पर आपका दिया गया है। इसके बाद साथियों दूसरा प्रश्न है, आकृति शब्द का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो क्या बताना है, आकृति शब्द का पर्यायवाची शब्द बताना है। तो ये तो सभी लोग बता देंगे। आकृति मतलब होता है बनावट। अगर कोई चीज़ हम यहाँ पे बना दिए तो ये एक आकृति हो जाती है। त्रिभुज की आकृति बनाइए, चतुर्भुज की आकृति बनाइए, ये क्या है, आकृतियाँ तो ही होती हैं। तो आकृतियाँ मतलब बनावट। तो ये पर्यायवाची क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आप लोग भी कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं 30 में से आप लोगों का फीडबैक क्या है, आप लोगों का स्कोर क्या है इस प्रैक्टिस पेपर पर।
तो तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, प्रस्तुत गद्यांश में कहाँ के लोगों में समानता नहीं है? ईसाई, पादरी, जैन, बुद्ध, पठान, तमिल, डच, फ्रांसीसी। तो जब आप इस गद्यांश को पढ़ेंगे तो ईसाई, पादरी, जैन, बुद्ध और डच, फ्रांसीसी, इन दोनों ये जो तीनों ऑप्शंस है इनमें यहाँ के लोगों की समानता है, लेकिन पठान और तमिल लोगों की समानता नहीं है, इस गद्यांश पर बताया गया है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की, यद्यपि शब्द में कौन सी संधि होगी? देखिए संधि, व्याकरण हो गया, समास हो गया, ये छोटे छोटे अव्यय पद, शब्द, विशेषण, ये चीज़ें आना बहुत ही ज़रूरी है। तो यद्यपि पद, यद्यपि शब्द में कौन सी संधि हो जाएगी? सभी लोग जानते हैं यण संधि। और इसका जो विच्छेद होगा वह होगा यदि धन अपि बराबर क्या हो जाएगा? यद्यपि, अर्थात यण संधि। आप लोग देख सकते हैं। तो हमारा पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आइए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, पठानों का लोकप्रिय नाच कहाँ के लोगों के नाच के समान है? तो जब आप गद्यांश पढ़ेंगे तो पठानों का जो लोकप्रिय नाच है कहाँ के लोगों के नाच के समान है? आपके कंजाक के लोगों के ना नाच के समान है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। गद्यांश पद्यांश के प्रश्न करेंगे, फिर बेहतरीन आएंगे आपके पंद्रह प्रश्न शिक्षा शास्त्र के pedagogy के प्रश्न आएंगे, जो बहुत इंपॉर्टेंट सिलेक्शन के दस से प्रत्येक सब्जेक्ट की बात करेंगे। विद्यार्थी शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो विद्यार्थी हो गया और शिक्षक भी हो गया आपका, विद्यार्थी, शिक्षक, जुलाहा हो गया, नाई हो गया, ये सारे क्या हो कहलाते हैं? ये कहलाते हैं, सभी लोग बताइए, सभी कमेंट करेंगे इस पर कौन सी संज्ञा आ जाएगी? तो आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा आ जाएगी, शिक्षार्थी, शिक्षक, जुलाहा। ठीक है, अब बात कर देंगे अगले प्रश्न की। बहुत सारे जातिवाचक समझ रहे होंगे तो जातिवाचक यहाँ पर नहीं होगा। प्राचीन काल के तुर्क इस्लाम धर्म के पहले कौन से धर्म को मानते थे? इस गद्यांश पर बात किया गया है बौद्ध धर्म को मानने की। आपने पढ़ा भी होगा शायद, मैंने अंडरलाइन भी किया था, दो सौ ईसा पूर्व बौद्ध धर्म की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, सीमांत प्रांत के प्रदेश किस चीज़ के प्रसिद्ध केंद्र थे? जो सीमांत प्रांत के प्रदेश हैं वह किस चीज़ के प्रसिद्ध केंद्र हैं? तो वह भारतीय संस्कृति के। आइए नौवां प्रश्न करेंगे, इसके बाद पद्यांश करेंगे। प्रस्तुत गद्यांश के आधार पर किस विश्वविद्यालय में विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करने जाते थे? तो मैंने एक अंडरलाइन आपको किया था तक्षशिला, शायद आपको पता होगा, आइए मैं दिखा देता हूँ। बहुत ही नॉर्मल प्रश्न पूछे जाते, इतना भी कठिन नहीं होता, थोड़ी व्याकरण वाले आपको पढ़ना पड़ेगा। ये अंडरलाइन के गहन विश्वविद्यालय तक्षशिला के खंडर पाए जाते हैं और 2000 वर्ष पूर्व आसानी प्रसिद्ध है। ठीक है, तो ये आपका हो गया नहीं, नौवां प्रश्न, तक्षशिला विश्वविद्यालय। आइए बात करते हैं, अब पद्यांश को पढ़ लेंगे। इस पद्यांश में कि मेरी कल्पना के सुंदर सपनों का प्रभात हो रहा है, नाचती हुई नवहार कड़िकाओं पर तीखी किरणों के भाले, ओह सोचा था कि देवता जाएंगे एक बार आर्यावर्त। इससे संबंधित आपका ये दिया गया है। चलिए ये भी आपका गद्यांश ही है, चलिए इस गद्यांश को ही सॉल्व करते हैं, इस गद्यांश से रिलेटेड प्रश्नों को करते हैं। प्रस्तुत गद्यांश में किस प्रकार के सुंदर सपनों का प्रभात हो रहा है? तो सभी लोग जानते हैं, पहले ही यहाँ पे दिया गया होगा सपनों का प्रभात, सुंदर सपनों का प्रभात हो रहा है। किससे? कल्पना के, मेरी कल्पना के। तो यही तो प्रश्न आपका पूछा गया है। तो किस प्रकार के सुंदर सपनों का प्रभात हो रहा है, तो यहाँ पे आपका जवाब होना चाहिए कल्पना के। बहुत ही आसान रहते हैं, चाहे हिंदी की बात करें, संस्कृत की बात करें, लेकिन व्याकरण और पेडागॉजी थोड़ा कठिन आती है। निहार शब्द का पर्यायवाची शब्द बताना है आपको। निहार शब्द का पर्यायवाची ओस हो जाएगा। ओस हो गया, कोहरा हो गया, तुषार हो गया, पाला हो गया, ये सब निहार शब्द के पर्यायवाची हो जाएंगे। गौरव शूर कहाँ चमकेगा? गौरव शूर कहाँ चमकेगा? ये आपके जब इस पद्यांश गद्यांश को पढ़ेंगे तो आर्यावर्त पर चमकेगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पवित्र शब्द में कौन सी संधि होगी? तो सभी लोग जानते हैं पवित्र में कौन सी संधि होगी। फटाफट कमेंट करें, यण, गुण, दीर्घ, अयादि। संधि समास, दो चीज़ें बहुत ही जरूरी है, दो प्रश्न जरूर आएगा। तो पवित्र शब्द में कौन सी संधि है? अयादि संधि हो जाएगी। पोधन इत्र बराबर पवित्र, ओ और ई मिलके क्या बन जाता है? वी में परिवर्तित हो जाता है। अयादि संधि की बात करेंगे। कोई भी डाउट हो आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। आपका फीडबैक, आपका कमेंट जो है सर्वोपरि है, सर्वमान है। प्रत्येक शिक्षा बंधु का, प्रत्येक भाई बहन का, जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, अध्यापक अध्यापिका बनना। थोड़ा थोड़ा गला जो है हमारा मोटा होता चला जा रहा है, क्योंकि क्लासेज ज़्यादा हो रही, मेहनत भी ज़्यादा हो रहा है, ताकि क्योंकि समय कम बचा है इसलिए गले में चली वो तो बाद में ठीक भी हो जाएगा, लेकिन जो सपने को साकार करने का ये मौका है बार बार नहीं मिलता है साथियों। आर्य जाति अपने हाथों में क्या प्रण कर पप को तिरस्कार करते हैं? तो जब आप गद्यांश को पढ़ेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अधर्म को हमेशा तिरस्कार किया जाता है, लेकिन यहाँ पर आपके पद्यांश पर शस्त्र दिया गया है। अगला प्रश्न है, विश्व को सदाचरण के लिए कौन सावधान करती रहेगी? पड़ोसी, रीति रिवाज, सगे संबंधी या आर्य जाति? तो ये प्रश्न पर आर्य जाति या इस गद्यांश पद्यांश पर आर्य जाति से संबंधित आपका जो पद्यांश है, गद्यांश है, तो विश्व को सदाचरण के लिए कौन से सावधान करती रहेगी? आर्य जातियाँ जो है सावधान करती रहेगी।
आइए प्रश्न को उचित विकल्प देना है। pedagogy शिक्षा शास्त्र के प्रश्न आपके शुरू हो चुके हैं। बवंडर आएगा लेकिन सिलेक्शन लेकर जरूर जाएगा। जी हाँ, बवंडर लाना है, एग्जाम फतेह करना है साथियों, और सिलेक्शन पाना है, क्योंकि यह शिक्षक भर्ती का चैनल है, आपका परिवार है और यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। साथियों, अमूर्त वस्तुओं के विषय में बालक कब सोचना प्रारंभ करता है? पूर्व बाल्यावस्था में, बाल्यावस्था में, पूर्व किशोरावस्था में या किशोरावस्था में? देखिए, सिंपल साधारण सी बात है कि जीन पियाजे जी ने चार अवस्थाएं जो बताई थी, जन्म से लेके दो वर्ष तक गामक अवस्था, दो से सात लाख पूर्व शंक, पूर्व क्रियात्मक अवस्था, ये संक्रियात्मक अवस्था, सात से ग्यारह तक जो है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, और ग्यारह वर्ष से आगे अमूर्त और औपचारिक। यहाँ पे अमूर्त की बात करें अर्थात ग्यारह वर्ष से ऊपर बालक होगा, तो ग्यारह वर्ष से ऊपर हम किस कैटेगरी को कह सकते हैं? पूर्व किशोरावस्था की कैटेगरी को कह सकते हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए साथियों बात करते हैं अगले प्रश्न की। हिंदी भाषा शिक्षण में शैक्षिक उपचार का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? बच्चों में अच्छी आदतों का विकास करना, शैक्षणिक कठिनाइयों एवं दोषों का निवारण करना, बालकों की अशुद्धियों का निराकरण करना, या साथियों इनमें से कोई नहीं। तो हिंदी भाषा शिक्षण में शैक्षिक उपचार का जो प्रमुख उद्देश्य होता है साथियों, शैक्षणिक कठिनाइयों एवं दोषों का निवारण। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। आपकी कक्षा में एक ऐसा विद्यार्थी है जिसकी श्रवण क्षमता पूरी तरह से विकसित नहीं हुई है। तो इस विद्यार्थी के लिए आप जो हैं कक्षा में हमेशा अपने पास ही बैठाएंगे, आप संकेत भाषा का प्रचुर मात्रा में प्रयोग करेंगे, आप कक्षा में तेज आवाज़ में बोलेंगे, या आप बोलते समय विद्यार्थी को अपने हाथों की गति का अवलोकन करने के लिए कहेंगे। तो आप जानते हैं, समझते हैं, ज्ञानी सर्वज्ञ व्याख्याता हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं कि आपकी कक्षा में ऐसा विद्यार्थी जिसकी श्रवण क्षमता पूरी तरह से विकसित नहीं हुई है, तो इस विद्यार्थी के लिए आप संकेत भाषा का प्रचुर मात्रा में प्रयोग करेंगे। बी ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भाषा अधिगम के चरणों को प्रभावित करने वाले तत्व या कारक निम्न में से नहीं है। शारीरिक स्वास्थ्य, बुद्धि एवं मानसिक विकास, उत्तेजित करना, हलचल मचाना या समाज तथा समुदाय। आपको स्वयं पता ही चल गया होगा कि ऐसा ऑप्शन कौन सा है। तो भाषा अधिगम के चरणों को जो है प्रभावित करने वाला तत्व या कारक निम्न में से नहीं है। तो शारीरिक स्वास्थ्य भी होगा, बुद्धि एवं मानसिक विकास होगा, समाज तथा समुदाय होगा। लेकिन उत्तेजित करना, हलचल मचाना, यह जो आपके भाषा अधिगम के चरण को प्रभावित करने वाला तत्व या कारक नहीं होगा। इसलिए according to questions right option number C option सही हो जाएगा। सभी जानते हैं आपके पांच सब्जेक्ट हैं, पांच सब्जेक्ट आपने चूज किया है और सभी सब्जेक्ट में pedagogy बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। जैसे बाल विकास के तीस प्रश्न इंपॉर्टेंट होते हैं, वैसे ही प्रत्येक आल सब्जेक्ट की जो pedagogy है बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है और ईवीएस का कंसेप्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है।
भाषा सीखने सिखाने की प्रक्रिया का अर्थ जुड़ने का आधार मुख्यतः क्या होता है? शिक्षक द्वारा अर्थ बताना, शब्दकोश देखना, पाठ्य पुस्तक की बात करेंगे, समाज सांस्कृतिक परिवेश की बात कर रहे हैं। तो भाषा सीखने की प्रक्रिया का अर्थ जुड़ने का आधार जो होता है मुख्यतः समाज सांस्कृतिक परिवेश की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन जो है उचित दिया गया है? कि भाषा कौशलों के विकास में अभ्यास की अपेक्षा भाषिक नियमों का ज्ञान जरूरी है। विद्यालय में केवल पढ़ना लिखना कौशलों पर ही बल देना चाहिए, या बच्चे केवल सुनना बोलना पढ़ना लिखना कौशल क्रम से ही सीखते हैं, या कह सकते हैं भाषा के चारों कौशल परस्पर अंतः संबंधित होते हैं। और मैंने आपको क्लास में बताया भी था, यह प्रश्न हम कर भी चुके हैं कि भाषा जो होती है, भाषा के चारों कौशल जो है परस्पर क्या होते हैं, अंतः संबंधित होते हैं। तो डी ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। उचित कथन दिया गया भाषा कौशल के संदर्भ पर, ठीक है। इसलिए कहते थे क्लास को अच्छे तरीके से आप लोग अटेंड कीजिए, प्रैक्टिस पेपर में आप वो काम आने वाला है। जिन्होंने बेहतरीन अच्छी तैयारी करी होगी, क्लास सभी अटेंड किया होगा, ये सारे प्रैक्टिस पेपर जो इस महीने चलने वाले हैं, पूरे महीने प्रैक्टिस पेपर चलेंगे, ऑल सब्जेक्ट के प्रैक्टिस पेपर करेंगे। साथियों, काजल अपनी मातृ भाषा में बात करने में सहज है, किंतु हिंदी में बात करते समय उसमें आत्मविश्वास की कमी नजर आती है। तो एक भाषा शिक्षक के रूप में आपकी एक युक्ति क्या हो सकती है? उसे अपनी मातृभाषा में बात करने का निर्देश देंगे, उसके साथ उसकी मातृभाषा में ही बात करेंगे, या उसे हिंदी की कहानियों को अपनी मातृभाषा में कहने के लिए कहेंगे। बिल्कुल सही बात, किसी भी बच्चे को उसकी कहानी को अगर उसकी अपनी मातृभाषा में कहने बोलने की अनुमति दी जाती है साथियों, तो वह यहाँ पे एक भाषा शिक्षक के रूप में आपकी एक युक्ति हो सकती है। अगर मान लीजिए कोई अपनी मातृभाषा में बात करने में सहज है, किंतु हिंदी में बात करने में समय उसमें आत्मविश्वास की अगर कमी नज़र आती है, तो उस बच्चे को बोलिए कि आप हिंदी भाषा में जो कि कहानियाँ हैं अपनी मातृभाषा में बोलिए। एक बच्चे के अंदर उत्सुकता आ जाती है, एनर्जी आ जाती है, बोलने की क्षमता प्रकट हो जाती है। अगला प्रश्न है, मातृभाषा में शिक्षा देने से क्या होता है? कक्षा में पढ़ाई करने में सुविधा होगी, शिक्षार्थियों की अधिकाधिक प्रतिभागिता होगी, बेहतर परिणाम निकलेंगे, या उपरोक्त सभी की बात करेंगे। तो साथियों, मातृभाषा में शिक्षा देने से क्या होता है? कक्षा में पढ़ाई करने में भी सुविधा होगी, शिक्षार्थियों की अधिकाधिक प्रतिभागिता भी होगी और बेहतर परिणाम भी निकलेंगे, अर्थात उपरोक्त उपर्युक्त सभी हो जाएगा। डी ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु गृहिणी सभी कमेंट करेंगे। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। साथियों, एग्जाम फतेह करना है, सिलेक्शन पाना है, फीडबैक सर्वोपरि है, कमेंट सर्वमान्य है। सीखने के लिए मनुष्य सर्वाधिक किस विधि को अपनाता है? प्रत्ययन, अनुकरण, सूझबूझ, त्रुटि एवं प्रयास। देखिए, सीखने के लिए मनुष्य जो सर्वाधिक विधि को अपनाता है वह होता है अनुकरण।
जब बच्चा जन्म होता है तो वह माता-पिता परिवार के अनुकरण करके बोलना सारी क्रियाएं सीखता है। जब बच्चा दूसरे को देखता है उसका अनुकरण करके सीखता है। अनुकरण मतलब क्या होता है? तो मनुष्य जो है सर्वाधिक किस विधि को अपनाता है? अनुकरण विधि को अपनाता है। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। <clears throat> साहचर्य विधि में भाषा की आरंभिक शिक्षा कैसे प्रदान की जाती है? खेल खेल में, निबंध द्वारा, वाद विवाद द्वारा, चित्रांकन द्वारा की जाती है। तो साहचर्य विधि में भाषा की आरंभिक शिक्षा जो है कैसे प्रदान की जाती है साथियों? खेल खेल में प्रदान की जाती है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। I hope प्रत्येक शिक्षक बंधु अच्छे तरीके से आप लोग कमेंट कर पा रहे होंगे, अच्छे तरीके से प्रत्येक इस प्रैक्टिस पेपर के प्रत्येक क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे, फीडबैक दे पा रहे होंगे। साथियों, प्राथमिक स्तर के बालकों को वाचन की क्रिया इस युग द्वारा प्रदान करनी चाहिए जिससे वे किस प्रकार के शब्दों का उच्चारण कर सकें। तो आप जानते हैं कि प्राथमिक स्तर के बालकों को वाचन की शिक्षा जो है इस प्रकार से प्रदान करनी चाहिए जिससे वे किस प्रकार के शब्दों का उच्चारण कर सके, बड़े, छोटे, शुद्ध, गोल। तो सबसे महत्वपूर्ण बात होती है उस प्रकार के शुद्ध उच्चारण, छोटे बड़े से नहीं होता। अगर बच्चा शुद्ध उच्चारण कर रहा है तो बिल्कुल सही कर रहा है, तो शुद्ध उच्चारण पर फोकस करना चाहिए। क्वेश्चन पे मिसप्रिंट हुआ है, आप लोग समझ भी गए होंगे, हो सकता है बहुत से अच्छे बंधु कमेंट भी कर दिए होंगे। अगला प्रश्न है, जेक टाट प्रणाली में बच्चों को पढ़ाना लिखाना सिखाना किससे शुरू किया जाता है? शब्दों से, वाक्यों से, अक्षरों से, सभी से। तो आप जानते हैं जेक टाट प्रणाली जो है, इनमें जो है इस प्रणाली में बच्चों को पढ़ाना लिखाना सिखाना जो है किससे शुरू किया जाता है? वाक्यों से शुरू किया जाता है। अगला प्रश्न है, निदानात्मक परीक्षण को प्रयुक्त करते हैं। देखिए, जो निदानात्मक परीक्षण होता है, आप लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हुए हैं, आप लोगों की जब नियुक्त होगी आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, सपने को साकार करेंगे साथियों, तब यह वाक्य आएगा, यह प्रश्न आएगा कि निदानात्मक परीक्षण अगर प्रयुक्त करते हैं तो आप प्रतिभाशाली छात्र पर करते हैं, विशिष्ट छात्र पर करते हैं, मानसिक मंद वाले छात्रों पर करते हैं या कमजोर छात्र पर करते हैं। तो निदानात्मक परीक्षण को प्रयुक्त करते हैं या करते हैं, किस छात्र पर करते हैं, आपको पता होगा निदान किसका कर सकते हैं भैया, जिसका कारण पता हो, जो बच्चा कमजोर होगा उसका निदानात्मक परीक्षण, अर्थात डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दो प्रश्न और हैं इस प्रैक्टिस पेपर पर, सारे प्रश्न को अटेंड कीजिए। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
प्राथमिक स्तर में शिक्षण का माध्यम सरल व छात्र के स्तर के अनुसार होना चाहिए, क्योंकि आप शिक्षक बंधु हैं, ये मानिए कि आप लोग शिक्षक हैं, अपने आप को उस पर ढालिए और इस प्रश्न का जवाब दीजिए कि प्राथमिक स्तर में शिक्षण का माध्यम सरल व छात्र के स्तर के अनुसार होना चाहिए, क्योंकि छात्र परिचित परिस्थिति में अधिक ज्ञानवर्धन करेंगे। छात्र जो होते हैं घर जैसा प्रतीत करेंगे या अनुशासन रखने में सहायता होगी या शिक्षा में नियमबद्धता रहेगी। तो आप अच्छे तरीके से समझते हैं, जानते हैं। क्या जानते हैं साथियों, शिक्षक बंधुओं, कमेंट आ चुका है कि छात्र परिचित परिस्थिति में अधिक ज्ञानवर्धन करेंगे। अगर छात्र परिचित होंगे तो हम क्या करते हैं, अगर कोई मान लीजिए ट्रेन में जा रहे हैं, बस में जा रहे हैं, कहीं भी सफ़र कर रहे हैं, कोई परिचित इंसान मिल जाता है बाहर दूसरे राज्यों पर, ठीक है, तो कितना अच्छा ज्ञानवर्धन होता है, बातचीत होती है, एक अंदर एकजुटता होती है, संबंध होता है, कनेक्टिविटी होती है। तो वही चीज़ बोल रहे हैं, छात्र अगर परिचित परिस्थिति में होगा तो वह अधिक ज्ञानवर्धन करेगा। पहला ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। और इस प्रैक्टिस पेपर का तीसवां प्रश्न है कि बोलने में कठिनाई अनुभव करने वाले छात्रों को, ऐसे छात्र छात्राएं बालक बालिकाएं जो बोलने में कठिनाई अनुभव करते हैं, तो ऐसे छात्रों को अन्य छात्रों से लगातार वार्तालाप करवाना चाहिए। मुहावरेदार भाषा शिक्षण द्वारा प्रदान करनी चाहिए। अधिक से अधिक बोलने व पढ़ने का अवसर मिलना चाहिए या अप्रचलित शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। सभी शिक्षक बंधु कमेंट करेंगे और तीस में से जो भी फीडबैक हो प्रत्येक शिक्षक बंधु भाई बहन गृहिणी सभी कमेंट करेंगे। तो बोलने में कठिनाई अनुभव करने वाले छात्रों को क्या कहा जाता है? अधिक से अधिक बोलने व पढ़ने का अवसर मिलना चाहिए। मैं प्रत्येक क्लास में भी आपको बता, अवसर शब्द एक ऐसा है जो हमें बता देता है इस ऑप्शन की अपॉर्चुनिटी सही होने की सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये रहा साथियों आपके हिंदी प्रथम भाषा फर्स्ट लैंग्वेज हिंदी पेपर का प्रैक्टिस पेपर था, पहला प्रैक्टिस पेपर था। इसके पहले बाल विकास का प्रैक्टिस पेपर हम कंप्लीट कर चुके हैं। धीरे धीरे सारे प्रैक्टिस पेपर इस महीने करने वाले हैं। एग्जाम के पहले पूरा निचोड़ बिल्कुल इस तरह तैयारी करेंगे कि बस ब्रह्मास्त्र चला देना है। ये ब्रह्मास्त्र प्रैक्टिस पेपर है आपके लिए सिलेक्शन पाने के लिए। तो सभी मेरे साथ हैं, एक बार सभी क्लास को लाइक कर देंगे। मैं आपके साथ विजय जायसवाल यानी jaiswal sir, जल्द मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पर, नेक्स्ट प्रैक्टिस पेपर पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।